नमस्कार दोस्तों, मैं शील खन्ना etechnicaljigyasa में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आपके सामने आज मैं एक टॉपिक लेके आ रहा हूँ busy accounting software के ऊपर। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग BUSY यूज़ करते हैं, BUSY के अंदर क्या होता है, जैसे अब ये हमारा financial ईयर चेंज होता है, एक अप्रैल को हम नया financial ईयर में जाते हैं। तो जब हम नए financial ईयर में जाते हैं तो दोस्तों हमारे पास BUSY के अंदर दो ऑप्शंस होती हैं। एक तो होता है कि हम एक ही financial ईयर बनाते जाएं, और दूसरी ऑप्शन होती है कि दोस्तों हर financial ईयर के लिए अलग से हम एक डायरेक्टरी बनाएं, एक फाइल बनाएं, जो कि हमारी कॉम्प वन, कॉम्प टू, कॉम्प थ्री के नाम से बने। तो दोस्तों दोनों तरह के ऑप्शन है, आप अगर चाहें तो एक ही में भी कर सकते हैं और आपको उसमें financial ईयर चूज करना पड़ता है, आपको जिस financial ईयर में काम करना है उस financial ईयर चूज करना पड़ता है। और दूसरी ऑप्शन में आप उस डायरेक्टरी में जाके पर्टिकुलर उस ब्रांच में जाके उस ब्रांच उस financial ईयर को आप चेक कर सकते हैं, उस पर काम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको मैं बताता हूं कि आप किस तरह से अपने जो financial ईयर है उसके अंदर लास्ट ईयर का पूरा डेटा मास्टर जो होता है, मास्टर के अंदर जो closing बैलेंस होते हैं, जब आप मास्टर ट्रांसफर करते हैं तो आपको लास्ट ईयर के closing बैलेंस भी उस पर opening balance की तरह लगाने होते हैं। अगर आप वो ऑटोमेटिक सिस्टम नहीं करेंगे तो वो आपको मैनुअली हाथ से डालने पड़ेंगे सारे opening balance. अगर तो आपके पास आठ दस बारह opening balance डालने हैं फिर तो आप चलो डाल लेंगे। अगर आपके पास कोई सौ डेढ़ सौ दो सौ है तो आप हर एक अकाउंट के अंदर opening balance डालेंगे, आपको काफी टाइम लग जाएगा। तो दोस्तों BUSY के अंदर ये फैसिलिटी है कि आप opening balance भी BUSY के थ्रू लास्ट financial ईयर से क्लोज करके आप नई financial ईयर में आप ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको अपनी BUSY की स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और आपको बताता हूँ कि आप ये कैसे कर सकते हैं। दोस्तों BUSY से रिलेटेड मैंने एक वीडियो डाला था, मैं आपको ऊपर आई, आई बटन पे दे दूंगा, आप मेरे वो tricks & tips भी BUSY के अंदर देख सकते हैं आप। दोस्तों हम अपनी BUSY की स्क्रीन पे आ गए हैं। अब आपको जैसे पता है कि आपको कोई भी कंपनी ओपन करनी है, आप ओपन में जाएंगे। ओपन में जाने के बाद मैं एग्जांपल के लिए ये कंपनी है एबीसी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, इसको मैं खोल लेता हूँ। ये हमारी ब्रांच है फाइव नंबर कॉम्प zero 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 five, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। अब इसको हम ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ आप अपना पासवर्ड यूजर नेम डालिए जो भी आपका है। ये आपके सामने आ गया दोस्तों खुल के। अब आप इसमें देखेंगे, अब हम चेक करते हैं इसके अंदर अगर हम इसका ट्रायल बैलेंस लेते हैं, मैंने इसमें डमी एंट्री डाली हुई है, इसमें हम ट्रायल बैलेंस देखते हैं और ट्रायल बैलेंस में हम closing बैलेंस देखते हैं।
ये हमारे सामने ट्रायल बैलेंस आ गया। तो इसमें आप देख रहे हैं दोस्तों, जैसे ये बीके एंड कंपनी है, इसमें हमारा थर्टी वन सिक्स हंड्रेड का डेबिट बैलेंस आ रहा है इसके अंदर। अब ये आप देखेंगे, ये इसमें opening balance है ऊपर, ये कुछ ट्रांजेक्शन डेबिट हुआ हुआ है, ये क्रेडिट हुआ हुआ है और ये थर्टी वन सिक्स हंड्रेड का इसका क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है, ये आप देख रहे हैं। अब दोस्तों ये जो क्लोजिंग बैलेंस है, ये जो इकतीस हजार छह सौ रुपये आ रहा है, दिखाई दे रहा है आपको, ये जो है हमारा बैलेंस, ये हमारा नेक्स्ट ईयर का opening balance है। अब एक तो, एक तो मेथड ये है कि इसको हम वहां पे नेक्स्ट ईयर में ब्रांच क्रिएट करें और उसके अंदर जाके मैनुअली ये सारे बैलेंस हम उसके अंदर डालें, एक तो ये मेथड है। और दूसरा हम BUSY से ऑटोमेटिक ट्रांसफर करवा दें। तो दोस्तों हम BUSY से ये ऑटोमेटिक भी ट्रांसफर करवा सकते हैं। अब आपको मैं बताता हूँ कि ऑटोमेटिक ट्रांसफर कैसे होंगे। ये दोस्तों मैंने एग्जाम्पल लिया है, ये इसके अंदर जो भी बैलेंस है ट्रांसफर हो जाएंगे। ऐसे आप जिस तरह से मैं आपको बताऊंगा वैसे आप ट्रांसफर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसको हम नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में ट्रांसफर करते हैं। अब दोस्तों जैसे आप इसको ट्रांसफर करेंगे, ट्रांसफर करने के लिए आपको जो भी ब्रांच है, जिस ब्रांच में आप हैं, जिसको आपको क्लोज करना है, उस ब्रांच के अंदर आप हाउस कीपिंग में जाएंगे। या आप ऊपर देख रहे हैं हाउस कीपिंग, इसके अंदर जाएंगे आप, इसमें आप अपडेट मास्टर बैलेंस है, इसको आप क्लिक करिए और इसको आप ओके कर दीजिए। ये जैसे ओके हुआ, ये इसमें मैसेज आ गया बैलेंस अपडेट सक्सेसफुली, इसको आप ओके कर दीजिए। अब दोस्तों जैसे हमने मास्टर को अपडेट कर दिया, अब आप क्या करेंगे, एडमिनिस्ट्रेशन में जाएंगे, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आप देखेंगे नीचे आपको ये चेंज फाइनेंशियल ईयर की ऑप्शन मिलेगी, चेंज फाइनेंशियल ईयर। इसमें आपकी जो भी, इसमें आप नीचे देखेंगे न्यू ईयर, यहाँ पे आप इसको डबल क्लिक कर दीजिए। ये you are going to create a new financial year, ये डमी है, मैं डमी बता रहा हूं, आपका जो भी फाइनेंशियल ईयर आप क्रिएट करेंगे ये वहां पे वो आ जाएगा, स्टार्टिंग फ्रॉम फाइनेंशियल ईयर। इसको आप ओके कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों, अभी आपके सामने स्क्रीन आ गई है। अब ये फाइनेंशियल ईयर हमारा क्रिएट हो रहा है। अब इस फाइनेंशियल ईयर में क्या होगा, ये चेंज फाइनेंशियल ईयर करने के लिए इसको हम स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले आप देख रहे हैं नीचे की ऑप्शन लिखी हुई है create new year only, don't carry balance. दोस्तों अगर आप इसको टिक कर देंगे तो ये सिर्फ क्या करेगा, नया साल में क्रिएट तो कर देगा, लेकिन जो बैलेंसेस हैं वो कैरी फॉरवर्ड नहीं होंगे आपके। इस चीज का ध्यान रखना है। अगर आप बैलेंस को कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो इसको आपको टिक नहीं करना है, इस चीज का ध्यान रखना है। और आप इसको अगर चाहते हैं कि खाली प्लेन ट्रांसफर हो जाए, सिर्फ हमारा फाइनेंशियल ईयर बन जाए, तो आप इसको टिक कर सकते हैं। तो अब इस केस में हमें, हम चाहते हैं कि हमारे जो बैलेंसेस हैं वो हमें चाहिए, जो हमारे क्लोजिंग बैलेंस है वो हमारे को नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में opening balance चाहिए, तो आपको इसको टिक नहीं करना है। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों जैसे ही ये आएगा इसको आप स्टार्ट कर दीजिए, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये सबको अपडेट करेगा ये। तो मैं थोड़ी देर वीडियो को पॉज कर देता हूँ, ये अपडेट होता है तो मैं आपको, आपको वीडियो को ऑन करता हूँ। ये देखिए दोस्तों हमारे पास मैसेज आ गया फाइनेंशियल ईयर चेंज सक्सेसफुली। अब इसने क्या किया, हमारा नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर चेंज कर दिया, चेंज करके जो बैलेंसेज हैं वो भी इसने शिफ्ट कर दिए हैं। अब इसको मैं ओके कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों इसको अब मैंने ओके कर दिया। दोस्तों जब ये स्टेप हो जाएगा आपका, इसके बाद आप क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे। कंपनी में जाएंगे, क्लोज कंपनी कर देंगे आप, यहाँ पे इसको क्लोज कर दीजिए। अब दोस्तों जब आप इसको क्लोज करेंगे, क्लोज करने के बाद आप ये देखेंगे यहाँ पर नीचे ऑप्शन आ रही है स्प्लिट फाइनेंशियल ईयर। ये देखिए ये नजर आ गया आपको स्प्लिट फाइनेंशियल ईयर। ये आपको कहां मिलेगा, कंपनी के अंदर मिलेगा। आप इस ऑप्शन पे आ जाइए, इसको आप डबल क्लिक करिए। जिस कंपनी में आपने डेटा अभी बनाया है, जिसको स्प्लिट करना है, उस कंपनी को सेलेक्ट कर लीजिए। ये हमारी थी company ABC company private limited. इसको डबल क्लिक करिए, इसमें पासवर्ड डालिए जो भी आपने डाला होगा, इसको क्लिक कर लिए। अब देखिए दोस्तों अब क्या हुआ, पहले ये जो हमने कंपनी खोली है इसके अंदर दो फाइनेंशियल ईयर बता रहा है। Select financial year for splitting, आपको कौन सा फाइनेंशियल ईयर स्प्लिट करना है, 2020-21 और 2021-22। तो दोस्तों हमने अभी ये वाला क्रिएट किया है फाइनेंशियल ईयर 2021-22, इसको आप क्लिक कर दीजिए। दोस्तों ये आपके केस में जो भी आप फाइनेंशियल ईयर लेंगे आपका केस में वो यहां पर आ जाएगा, जो भी आपने फाइनेंशियल ईयर क्रिएट किया है। ये मैं आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूं। अब नीचे देखिए दोस्तों एक ऑप्शन आ रही है after splitting delete above financial year from source company. इसका मतलब ये है कि जो फाइनेंशियल ईयर आपने जो दो एक ही जगह पे बनाए थे, इसको स्प्लिट करने के बाद ये उस फाइनेंशियल ईयर को वहां से डिलीट कर देगा। तो इसको आप टिक कर दीजिए, यस, और इसको स्प्लिट कर दीजिए। अब दोस्तों जैसे ही इसको आप स्प्लिट करने के लिए करेंगे, ये कहेगा proceed with splitting financial year so and so ABC and company and delete from source company, yes. अब देखिए दोस्तों जैसे आपने इसको किया, ये आ गया company splitted successfully with company code. पहले हमारी कंपनी कोड 5 थी, अब इसने कॉम्प 006 न्यू कंपनी बना दिया। पहले हमारे दोनों फाइनेंशियल ईयर 5 नंबर डायरेक्टरी में चल रहे थे, दोनों उसी में चल रहे थे। अब हमारा 5 सेपरेट हो गया, लास्ट ईयर का सेपरेट हो गया, और जो हमारा करंट ईयर का है वो हमारा 6 सेपरेट हो गया। इसको आप ओके कर दीजिए। तो दोस्तों अब ये हमारा बन चुका है। अब आप क्या करेंगे, कंपनी में जाएंगे, ओपन कंपनी में करेंगे। अब आप ये देखिए, पहले हमारे पास कॉम्प 5 थी, जैसे आप ये देख रहे हैं ऊपर, पहले हमारे पास ये कॉम्प फाइव थी एबीसी कंपनी लिमिटेड में, अब हमारी एबीसी कंपनी लिमिटेड 2021-22 की कॉम्प 006 बन गई। अब हमारी ये दोनों कंपनी सेपरेट हो चुकी है। तो हम नीचे वाली कंपनी को कॉम्प 006 को ओपन करते हैं। अब यहाँ पे जो भी आपने पासवर्ड डाला था वो पासवर्ड डालिए। दोस्तों अब ये कंपनी हमारे सामने खुल के आ गया। अब दोस्तों हम अपना चेक करते हैं कि हमारा बैलेंस जो हमारे उसमें क्लोजिंग बैलेंस थे इसमें ओपनिंग में ट्रांसफर हुए हैं या नहीं हुए हैं। हम डिस्प्ले में जाएंगे, ट्रायल बैलेंस देखने के लिए हम डिस्प्ले में जाएंगे, इसको आप प्रेस करिए, ये आपके सामने ट्रायल बैलेंस आ जाएगा। और ट्रायल बैलेंस को आप प्रेस करिए, इसमें देखिए दोस्तों एक आ रहा है क्लोजिंग ट्रायल बैलेंस, क्लोजिंग के बाद ये नीचे आ रहा है ओपनिंग ट्रायल बैलेंस। अब दोस्तों जो हमारे लास्ट ईयर के क्लोजिंग बैलेंस थे वो हमारे ओपनिंग में इस फाइनेंशियल ईयर में कन्वर्ट हो चुके हैं। अगर अब हम ओपनिंग बैलेंस देखते हैं तो हमारे को लास्ट ईयर के जो क्लोजिंग बैलेंस जो हमने वहां इकतीस हजार छह सौ रुपये देखा था बिग एंड कंपनी का, वो इसके अंदर यहाँ ओपनिंग बैलेंस में आना चाहिए। अब हम इसका ओपनिंग बैलेंस को ओपन करते हैं, ट्रायल ओपनिंग ट्रायल बैलेंस को। अब इसको जैसे ओपन किया, ये पूछ रहा है ऑल अकाउंट्स, हम इसको क्लिक कर देंगे ऑल अकाउंट्स, और इस पर डेट आ गई है और इसको आप ओके कर दीजिए। ये देखिए दोस्तों अब ये हमारे सामने ट्रायल बैलेंस आ गया है। ये आप देख सकते हैं बीके एंड कंपनी के अंदर हमारा इकतीस हजार छह सौ का ओपनिंग बैलेंस आ गया। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, इकतीस हजार छह सौ रुपये डेबिट हो गया है। ये हमारी जो कंपनी थी बीके एंड कंपनी, ये इसके अंदर ओपनिंग बैलेंस इसका ऑटोमेटिकली ट्रांसफर होकर आ गया। बाकी जो भी उसके अंदर डेटा था सारा ट्रांसफर हो गया, एड्रेस है उसका, टिन नंबर है उसका, जो भी मेल मोबाइल नंबर जो भी है सब एज इट इज इसके अंदर ट्रांसफर हो गया। तो इसके अलावा दोस्तों जितने भी हमारे ओपनिंग बैलेंस थे उसके अंदर वो सब यहाँ पर ट्रांसफर हो गया, ऑटोमेटिकली आ गया। अब ये ओपनिंग बैलेंस आपको यहाँ पर नहीं डालने पड़ेंगे। तो देखा दोस्तों आपने ये कितना सिंपल है, सिर्फ आपको स्प्लिट करना है एक कंपनी के अंदर करके उसको स्प्लिट कर दीजिए फाइनेंशियल ईयर में, और उसके अंदर आपका जितना भी बैलेंस है जो क्लोजिंग बैलेंस था वो ऑटोमेटिकली ओपनिंग बैलेंस में कन्वर्ट होके आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नज़र आती है, कोई क्वेश्चन है, आप मुझे डिस्क्रिप्शन में दीजिएगा, मैं आपको इसका आंसर दूंगा। और आपको इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आप मेरे से कंफर्म करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा आप इसको लाइक करिएगा। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।